हाय फ्रेंड्स, Neeta ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए पोहा प्रीमिक्स की रेसिपी लेकर आए हैं। ये जो पोहा प्रीमिक्स बना के रख लीजिए, दो से तीन महीना कुछ नहीं होता है और आप पाँच मिनट में पोहा बनाकर तैयार कर सकते हैं। देखिए इस तरह से हमने बस पाँच मिनट में पोहा बनाकर तैयार कर लिया है पोहा प्रीमिक्स से। जनरली क्या होता है कि ब्रेकफास्ट में पोहा सभी को पसंद होता है और बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी पोहा पसंद करते हैं। तो झटपट ये पोहा बनकर तैयार हो जाता है। अगर अचानक गेस्ट आ गए तो आप ये पोहा बस पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं, अगर ये प्रीमिक्स तैयार रहा तो। और बच्चे जैसे बाहर जाते हैं, पढ़ने जाते हैं या नौकरी करने जाते हैं तो आप उनके साथ भी ये बना के दे सकते हैं, तो बस वो अपना ब्रेकफास्ट पाँच मिनट में तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि इसे कैसे बनाया जाता है। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये हमने एक बाउल भर के पोहा ले लिया है, ये मोटा पोहा लिया है। आपको जितना पोहा प्रीमिक्स बनाना है आप ले सकते हैं। तो ये मोटा पोहा जिससे हम आलू पोहा बनाते हैं, वो वाला पोहा लेना है तो मार्केट में आराम से मिल जाता है ये मोटा पोहा। तो इसे हमने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है, इसमें कुछ कचरा तो नहीं है, देख लिया है हमने। और अब हमने एक कढ़ाई लिया है, इसमें दो टेबलस्पून हमने ऑयल डाल दिया है। स्मेल वाला तेल ना डालें, जो कड़वा तेल होता है, रिफाइंड ऑयल का ही इस्तेमाल करी करिएगा। तो दो टेबलस्पून हमने इसमें ऑयल डाला है। ऑयल गर्म हो गया है। ये हमने फली दाने ले लिया है। मूंगफली दाना अगर आपको पसंद है तो आप ज़रूर डालिए। तो ये हमने मूंगफली दाने को थोड़ा भून लेते हैं, तेल में तल लेंगे। तो चटचट की आवाज़ होते तक, जब चटचट की आवाज़ बंद हो जाए तो समझ जाइए कि मूंगफली दाना तलकर तैयार हो गया है। तो देखिए दो से तीन मिनट लगा है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इसी तेल में हम गरम तेल है, जीरा डालेंगे। एक टीस्पून हमने जीरा डाल दिया है और इसमें हम ये प्याज ले लिया है, एक छोटे साइज़ का प्याज लिया है, पतले पतले स्लाइस में कट करना है। देखिए इस तरह से पतले पतले स्लाइस में तीन से चार हरी मिर्च ले लिया है और कुछ कड़ी पत्ते ले लिया है। तो हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। तो इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे। प्याज को अच्छा सुनहरा होते तक भूनिए ताकि जो हम प्रीमिक्स बनाएंगे उसमें ये कच्चे ना रहे। अगर प्याज कच्चे रहेंगे तो प्रीमिक्स ज़्यादा दिन तक नहीं टिकेगा, तो इसका ज़रूर ध्यान रखिए। तो देखिए हमने इसे मीडियम फ्लेम पे हम भून रहे हैं प्याज को। तो हल्के गोल्डन हो गए हैं, अभी और हमें इसे भूनना है। अभी हम हरा धनिया डाल देते हैं इसमें। हरा धनिया भी अच्छी तरह से भुंजा जाएगा। तो थोड़ा हमने हरा धनिया डाल दिया है, क्वांटिटी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं हरा धनिया की।
अगर बच्चों को पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हरा धनिया भी प्याज और मिर्च के साथ में भून गया है। देखिए इतने गोल्डन ब्राउन हमें प्याज करना है। आधा टीस्पून हमने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है। इस समय फ्लेम को लो कर दिया है। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और एक टीस्पून हमने नमक डाल दिया है और जो फली दाने तले थे, मूंगफली दाने, वो भी डाल दिया है। स्किप हो गया था वीडियो उस टाइम पे। देखिए अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। और अब हम इसमें पोहा डालेंगे। जो मोटा पोहा है उसे हम डाल देंगे। ये जो प्रीमिक्स आप बना के रखिए, दो से तीन महीने ज्यों की त्यों रहता है और आप पाँच मिनट में पोहा बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इसे अच्छी तरह से भून लेते हैं। चार से पाँच मिनट भूनना है, बहुत ज़्यादा भी भूनने की आवश्यकता नहीं होती है। तो इस तरह से हम चार से पाँच minute low to medium flame पे हम भून लेंगे पोहे को। और पोहा भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस चार से पाँच मिनट में भूनकर तैयार हो जाता है। इस तरह से आप अगर प्रीमिक्स तैयार कर लीजिए तो जो आपका आलू पोहा है बस पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। तो आप इसे एयर टाइट डिब्बे में भर के रख दीजिए तो दो से तीन महीना ये आराम से रहता है। तो देखिए इस तरह से हमें भून कर इसे तैयार कर लेना है और हमारा प्रीमिक्स तैयार है। इससे हम ये भी बताएँगे कि हमने आलू पोहा पोहा कैसे बनाया है बस पाँच मिनट में। तो ये इसमें हम दो टीस्पून पीसी हुई शक्कर डाल देंगे। आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, जैसा मीठा पसंद करते हैं। तो दो टीस्पून मैंने पीसी हुई शक्कर डाला है, खड़ी शक्कर नहीं डालना है, पीसी शक्कर डालना है। और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। अभी दो से तीन मिनट हुआ है हमें मिलाते हुए, बस चार से पाँच मिनट लगता है टोटल इसे पोहा डालने के बाद में मिलाने के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे। और हमारा पोहा प्रीमिक्स बनकर तैयार हो जाता है। बहुत जल्दी फटाफट पोहा प्रीमिक्स भी फटाफट बनकर तैयार हो जाता है। आप इसे बच्चों को दीजिए, बच्चे बाहर रहते हैं तो पोहा तो सभी को पसंद होता है, बच्चे बहुत पसंद करते हैं पोहा। तो ये पाँच मिनट में बच्चे पोहा बना सकते हैं। ना तो इसमें कढ़ाई की आवश्यकता होती है, ना बस बॉईल पानी रहे तो काम चल जाता है। आप कहीं भी पोहा बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देखिए थोड़ा ठंडा हो गया, हमने फ्लेम बंद कर दिया था, थोड़ा ठंडा हो गया है। अब हम आपको इससे ये जो पोहा प्रीमिक्स तैयार हुआ है, इससे पोहा पाँच मिनट में पोहा कैसे बनाएँ ये बताते हैं, चलिए देखते हैं। तो इसके लिए हमने एक बॉल ले लिया है, ये माइक्रोवेव सेफ बॉल है। इसमें माइक्रोवेव में हम एक बार बताएँगे और कढ़ाई में कैसे बनता है ये भी बताएँगे। तो हमने एक कप, आप कोई भी मेज़रमेंट ले लीजिए, कटोरी, कप, कुछ भी। तो हमने एक कप ये प्रीमिक्स लिया है, पोहा प्रीमिक्स जो अभी तैयार किया, और उसमें आधे कप से जो लिया है उससे आधे से थोड़ा कम हमें पानी डालना है।
आधा पूरा नहीं डालना है, आधे से थोड़ा कम पानी डालना है, मेज़रमेंट का ज़रूर ध्यान रखिएगा। और इसे दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद में हम इसे माइक्रोवेव करेंगे। तो देखिए दो से तीन मिनट हमने पानी डालने के बाद में इसे बाहर छोड़ दिया था और इसे हम दो मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे। बस दो मिनट का सेट, सेटिंग कर देते हैं इसमें और माइक्रोवेव में दो मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। चलिए तब तक ये माइक्रोवेव में दो मिनट तैयार होता है, तब तक हम कढ़ाई में पोहा कैसे तैयार करेंगे ये आपको बताते हैं। तो हमने कढ़ाई ले लिया है, यही एक कप हमने प्रीमिक्स डाल दिया, पोहा प्रीमिक्स, और आधे कप से कम इसमें भी हमें पानी डालना है। जितना पानी हमने माइक्रोवेव में बनाने के लिए डाला है उतना ही हमें कढ़ाई के लिए भी डालना है। तो हमने एक कप पोहा लिया था, कोई भी मेज़रमेंट लीजिए, कप या कटोरी, उससे आधा पानी, आधे से थोड़ा कम डालना है पानी, आधा नहीं डालना है, थोड़ा कम पानी हमने डाल के इसे इसे भी तीन से चार मिनट यूँ ही छोड़ देंगे। उसके बाद गैस ऑन करेंगे। क्या है कि पोहा फूल जाएगा। तो पोहा फूलने के लिए हम छोड़ देंगे दो से तीन मिनट के लिए। तब तक हम चेक कर लेते हैं कि हमारा माइक्रोवेव में जो हमने डाला है दो मिनट हो चुके हैं, माइक्रोवेव बंद हो गया है। अब हम पोहे को निकाल लेते हैं और देखिएगा कितना बढ़िया, जैसे हम पोहा बनाते हैं बस उसी तरह से पूरा पोहा बनकर तैयार हो जाता है, खिला खिला पोहा बनकर। तो देखिए कितना बढ़िया खिला खिला माइक्रोवेव में पोहा बनकर तैयार हो गया है। अगर आप बाहर हैं, सफ़र में हैं, तो आप जैसे बॉईल गर्म पानी की बॉटल होती है तो उसमें गर्म पानी होता है, तो आप यही मेज़रमेंट बाहर भी यूज़ कर सकते हैं। बस गर्म पानी में आप डाल दीजिए, आपका पोहा तैयार है। इस तरह से गैस पे या माइक्रोवेव भी करने की आवश्यकता नहीं होती है। अगर घर पे है तो आप ये प्रोसेस ज़रूर करिए। और देखिए ये हम गैस ऑन कर देते हैं। हमारा माइक्रोवेव वाला तो बन गया बस दो मिनट में, और अब गैस इसको भी ऑन कर दिया है और लो फ्लेम पे हम दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो टोटल इसे भी पाँच मिनट लगता है बनने के लिए। हमने दो से तीन मिनट पहले फूलने के लिए छोड़ा, दो से तीन मिनट इसे धीमी आंच में रखा। और देखिए ये भी पोहा बनकर तैयार हो गया है। कितना बढ़िया खिला खिला पोहा बना है। ऐसा लग रहा है ना कि हमने अभी तुरंत सारी चीज़ें तैयार करके बनाया हो पोहा। तो देखिए फटाफट पोहा बनकर तैयार हो गया और ये माइक्रोवेव वाला पोहा हो गया। अगर आपके पास बाहर है तो आप बॉईल वाटर से भी बना सकते हैं। तो इस तरह से अब चलिए हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये हमारा माइक्रोवेव वाला जो पोहा बनाया था, सेम पोहा बनता है माइक्रोवेव में भी और गैस पे भी। तो इसे अब हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो जैसे आप पोहे के ऊपर सेव डालते हैं जनरली, उसी तरह से हम भी सेव डालेंगे, नींबू निचोड़ लेंगे थोड़ा, अगर नींबू पसंद है तो, और थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे।
और थोड़े जो बारीक बारीक प्याज होते हैं ना, ये बहुत बढ़िया लगते हैं आलू पोहे में। तो ये प्याज डाल देंगे पोहे में, देखिए, और हमारा पोहा बनकर तैयार हो गया है। तो बहुत ही स्वादिष्ट पोहा बना है। और जो ये पोहा प्रीमिक्स बनाया है, इसे आप कोई भी कंटेनर में, एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दीजिए। दो से तीन महीने तक ये पोहा प्रीमिक्स ज्यों का त्यों बना रहता है। और जब भी आपको आवश्यकता है तो फटाफट पाँच मिनट में पोहा बना के तैयार करिए। आपके यहाँ कोई गेस्ट आए हैं या बच्चों को देना है तो आप ये ज़रूर बनाइएगा। पोहा प्रीमिक्स इतना बढ़िया है और स्वाद में एकदम ऐसा लगता है जैसे हमने ताज़ा पोहा बना के सर्व किया हो। कोई भी पहचान नहीं पाएगा कि हमने ये पोहा प्रीमिक्स से पोहा बनाया है। तो देर न करते हुए आप भी इसी तरह से पोहा प्रीमिक्स बनाइए और अपने बच्चों को स्टोर करके दीजिए जो बाहर रहते हैं, घर पे रखिए। क्या होता है कि सुबह इतनी भागम भाग होती है, बच्चों को स्कूल जाना होता है, हस्बैंड को ऑफिस जाना होता है, तो ब्रेकफास्ट बनाने का टाइम नहीं होता है, तो बच्चे बड़े अपने आप ये ब्रेकफास्ट बना के खा सकते हैं। तो बस पाँच मिनट में ये पोहा बनकर तैयार हो जाता है। तो इसी तरह से आप पोहा प्रीमिक्स ज़रूर बनाइए और बस पाँच मिनट में पोहा तैयार कीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।